हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो यहाँ देखिए आज मैं एक और रेसिपी लेकर आई हूँ। ये है besan ki sabji, जो बहुत टेस्टी होता है खाने में। और कभी अगर हमारे घर में सब्ज़ी अवेलेबल नहीं होता है, कोई अचानक से गेस्ट आ जाते हैं, तो उस टाइम बहुत जल्दी हम बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत टेस्टी होता है खाने में, बहुत टेस्टी होता है। तो यहाँ देखिए हम शुरू करते हैं कैसे बनाते हैं सो। तो यहाँ पे एक बर्तन में एक कटोरी बेसन ले लिए हैं, जो चना दाल का जो बेसन होता है ना वो, और उसमें हम थोड़ा मसाला मिलाएंगे। और यहाँ पे नमक है और ये हल्दी पाउडर और ये है जीरा और एक हरा मिर्च कट कर लिए थे उसे ले लिए हैं, और ये धनिया पत्ता है। और मसाले में वही जीरा, गोलकी, लहसुन, अदरक सब पीसा हुआ जो मसाला होता है ना, उसी को पीस करके एक चम्मच में ले ली हूँ। और ये सब डालने के बाद मिला लूँगी। और मिलाने के बाद यहाँ पे ये जिस कटोरी से मैं बेसन ली थी ना, उसी कटोरी से पानी ली हूँ, ये कटोरी भर के। और थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे पानी डालना है, क्योंकि एक ही बार डालने से ना गुठली पड़ जाता है बेसन में। तो थोड़ा थोड़ा डालने के बाद मिलाते रहना है। देखिए चम्मच से कैसे मैं मिला रही हूँ यहाँ पे। तो मिलाते हुए पानी डालना है। एक कटोरी मैं पूरा डाल चुकी थी और फिर यहाँ पे मैं आधा कटोरी ली हूँ और उसे भी थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। तो देखिए मैं थोड़ा थोड़ा करके वो जो पानी ली थी आधा कटोरी उसे भी डाल चुकी हूँ। मतलब कुल मिला करके डेढ़ कटोरी पानी मैं इसमें डाली हूँ। एक कटोरी बेसन और डेढ़ कटोरी पानी लगा है इसमें। और इसे मिलाने के बाद मैं इसे ढक करके पाँच से दस मिनट के लिए रख दूँगी। और यहाँ पे मैं एक फ्राई पैन ली हूँ। नॉन स्टिक पैन लेने से अच्छा होता है, चिपकता नहीं है। और उसको गर्म करने के लिए मैं चढ़ा दी हूँ चूल्हे पे। जैसे ही गर्म हो जाएगा उसमें ऑयल डालूँगी। रिफाइंड ऑयल या मस्टर्ड ऑयल कोई भी डाल सकते हैं। और उसे डाल करके मिला लूँगी तेल को। और उसके बाद फिर जिस तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें घोल डालूँगी। ये जो सब्जी होता है ना बहुत इजी मतलब इसका रेसिपी है और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है बनाने में, बहुत झटपट बन के तैयार हो जाता है। तो जैसे ही तेल गर्म हुआ है, मैं यहाँ पे जो बेसन का घोल रखी थी ना रेस्ट करने के लिए, तो 10 मिनट हो चुका था, तो मैं उसे डाल रही हूँ। एक कलछल या कुछ भी ले सकते हैं, उसके सहारे आप डाल सकते हैं, हाथ से भी डाल सकते हैं। और डाल करके यहाँ पे देखिए मैं गोल राउंड शेप में कर ले रही हूँ। छिलका जैसे बनाते हैं ना हम लोग, छिलका या फिर चिल्ला बोलते होंगे, जो भी बोलते होंगे। तो बस देखिए उसे राउंड शेप दे देना है। और थोड़ा सा मतलब जैसे पकेगा ना, नाइन्टी परसेंट नीचे से पक जाएगा, उसके बाद इसे पलट देना है।
तो यहाँ देखिए मैं पलट दी हूँ इसे। नॉन स्टिक पैन में नहीं चिपकता है ऐसे, तो अगर ये लेते हैं ना, तवा लेते हैं लोहा वाला, तो उसमें चिपक जाएगा बेटर, तो इसमें आसान होता है बनाने में। तो वो मैं निकाल चुकी थी एक, और दूसरा भी आप लोग को मैं दिखा रही हूँ किस तरह से बनाऊँगी इसको। सो कितना आसानी से ये बन जाता है। तो देखिए मैं दूसरा भी डाल दी हूँ और इसे भी मैं पलट लूँगी। थोड़ा थोड़ा ऊपर से ऑयल डाल रही हूँ ताकि अच्छा से ऑयल इसमें जा सके, कुरकुरा हो सके थोड़ा। और डाल के दो मिनट भी नहीं छोड़ते हैं, वैसे ही पक जाता है। फिर उसे पलट देते हैं। तो मैं इसे भी पलट लेती हूँ। देखिए यहाँ पलट ली हूँ और जैसे एक दो मिनट हो जाएगा ना, उसे फिर मैं उसे गोल गोल सा देखिए कैसे भी मोड़ूँगी, दिखाऊँगी आप लोगों को। देखिए इस तरह से पकड़ के ज़्यादा आसान होता है हाथ से या फिर जिससे आपको हो। तो देखिए जिस तरह से मैं मोड़ रही हूँ ना, उस तरह से मोड़ लेना है इसे। इस तरह से मोड़ लेना है दबाते हुए। और मोड़ने के बाद इसे निकाल लूँगी और इसे पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि ये ठंडा हो जाए, तो काटने में आसान रहता है, नहीं तो गर्म में नहीं कट पाता है। तो मैं इस तरह से बना लूँगी। इसके बाद यहाँ देखिए मैं वो बना चुकी हूँ और एक कढ़ाई में ऑयल डाली हूँ, मस्टर्ड ऑयल गर्म होने गर्म हो चुका है। और उसमें मैं प्याज कट कर रख के रखी थी, दो प्याज बारीक चॉप कर ली थी मैं, उसे मैं कट करके रखी थी, उसे मैं डाल ली हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पे हींग डाल रही हूँ थोड़ा, क्योंकि बेसन है ना तो चना में ये सब में हींग ज़रूरी होता है डालना, तो मैं यहाँ पे हींग डाली हूँ। एक चुटकी हींग था, ज़्यादा नहीं था। और उसके बाद यहाँ पे एक तेज पत्ता है, तोड़ के इसे मैं डाल दी हूँ। और इसे भूनने के बाद मैं यहाँ पे दो टमाटर को मिक्सर ग्राइंडर में पीस ली थी, पेस्ट तैयार कर ली थी, उसे डाल दी हूँ। ये टमाटर प्याज सब डाल के मैं भून लूँगी थोड़ी देर। देखिए भून चुका है टमाटर। भूनने के बाद ना पता चल जाता है, क्योंकि ऊपर में जब तेल तेल दिखता है ना, मतलब कि भून गया है सब। और फिर मैं यहाँ पे मसाले ऐड कर रही हूँ, जिसमें मैं यहाँ पे दो चम्मच मसाले ली हूँ, जिसमें कि जीरा, गोलकी, धनिया, लहसुन, अदरक सब मैं पीस ली थी थोड़ा थोड़ा डाल के, और उसी को मैं दो चम्मच डाली थी। और फिर यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, और ये है थोड़ा सा गरम मसाला है, हाफ चम्मच से भी कम है। और ये मतलब धनिया पाउडर था, ये सब मैं डाल लूँगी।
सब मसाले जो डेली यूज करते हैं हम घर में वो सभी डालना है, कोई अलग से मसाले नहीं डालने हैं इसमें। तो ये सब मसाले डालने के बाद इसे भी भून लूँगी। थोड़ी देर चलाते हुए भूनना है इसे ताकि मसाला नीचे पेना में सटे ना, सट जाता है बहुत जल्दी। लो फ्लेम पे देखिए मैं भून रही हूँ यहाँ पे। तो आप लोग को अगर मेरी रेसिपी पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पे मैं नमक डाली थी, आप लोग देखे होंगे। सब डाल के मैं मिला ली हूँ। उसके बाद जब भून गया है तो मैं पानी इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं दो गिलास भर भर के पानी डाल रही हूँ, क्योंकि बेसन है ना तो पानी पूरा ऑब्जर्व हो जाता है उसके अंदर, तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। इस कारण से मैं दो गिलास पानी डाली हूँ। और ये जो मैं बना के रखी थी ना चीला, उसे मोड़ के देखिए सेप दे के रखी थी, वो ठंडा हो चुका था, पाँच छः मिनट हो चुका था। तो ठंडा होने के बाद अच्छा से कट जाता है, तो गर्म में पूरा टूट जाएगा, पाउडर बन जाएगा ये। तो देखिए ये सब मैं काट ली हूँ, कट कर लूँ, कितना अच्छा से कटा था, कुछ भी दिक्कत नहीं हुआ था क्योंकि ठंडा हो गया था ना। और यहाँ पानी में जैसे ही बॉयल आएगा तो मैं एक एक करके, एक ही बार में सब नहीं डालना है तो सब टूट जाता है। और एक एक करके देखिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो मैं सब डाल चुकी हूँ और उसे थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दूँगी लो फ्लेम करके। थोड़ी देर में पूरा अच्छी तरह से मिल जाएगा ये, सब्जी में पूरा ग्रेवी अंदर चला जाएगा। और फिर धनिया पत्ता मैं देखिए यहाँ पे थोड़ा सा डाली हूँ कट करके, सबको मिला लूँगी और बस ये सब्जी तैयार है। बहुत आसान है, बहुत अच्छा रेसिपी है, कभी आप लोग घर पे अपना देखिए ट्राई करके। तो फिर मिलती हूँ अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।